हाई फ्रेंड वेलकाम अगें इन सिविल साइट नॉलेज आज मैं आप सबको बताने जा रहा हूँ लोकेशन ओफ ए सेप्टी टैंग अगर आप घर बना रहे हैं तो आपको यह जनकारी होना चाहिए कि सेप्टी टैंग की इस डायरेक्शन में होना चाहिए यह बहुत ही इंपोर्टेंट है एज पर बाश्तू अगर आप नहीं बनाते हैं आपके घर पे निगेटिव एनरजी जिनरेट होगा तो इसके वज़े से आपके तरकी में आपके बधाया जिनरेट होगी उत्पन होगा तो आपको क्या करना है कि सेप्टी टैंग एज पर बाश्तू होना चाहिए यह बहुत इंपोर्टेंट है सेप्टी टैंग कहां पुर्वाइट करें किस डायरेक्शन में पुर्वाइट करें मैं इस वीडियो के माधियम से आपको यहीं बताने जा रहा हूँ फ्रेंग्स आप सोचिए कि आपको सेप्टी टैंग पहला नबर मैं यह बता दूँ कि अगर माली आपके पास इतना स्पेस है सेपोर्ट डैट है अगर आप चाहते हैं यह माली चे तीन हजार स्क्वाइर फीट है तीन हजार स्क्वाइर फीट यह प्लॉट एरिया है आप सुचते हैं कि हमें एक हजार या दो हजार स्क्वाइर फीट में कंश्टक्ट करना है घर बनाना है तो अगर ऐसा है तो safety tank इस area में तो आप बनाईए मत इस से बाहर बनाईए पहला condition कि आपको क्या करना है house area में safety tank नहीं होना चाहिए जो भी area है इसमें नहीं होना चाहिए अगर ऐसा है तो दूसरा condition की माल लिया जाए कि आपके पास 1000 ही square feet है इसके लिए इसमें घर भी बनाना है safety tank भी बनाना है तो किस direction में बनाना चाहिए square feet अगर माल लिए आपके पास जमीन है और इसी area है और कोई हमारे पास extra area नहीं है और इस area में आपको safety tank सब कुछ बनाना ही है क्योंकि इसके लिए हुआ था यह इसके लिए था कि नहीं बनाना है house area में जो जिनके अपास अधिक जमीन है लेकिन आप क्या करेंगे इस area बनाना है तो आपको क्या करना है सबसे पाले नंबर जो भी आपके माल लिया जाए तो आप इसको 9 पार्ट में डिवाइड कर दिजे पूरे 9 पार्ट में माल नहीं जाए तो सोरी 9 पार्ट ऐसे पूरे डिवाइड कर लिजे अपने area को डिवाइड कर लिजिए 123456789 इसी तरह इधर से भी दो तीन चार पार्ट 1234567 और इधर कर लिए एट और नाइट ठीक है आप पहले से प्लान यह कीजिए डिवाइड कीजिए ऐसे कर लिजिए यानि कि अब इस एरिया को आपको क्या करना है 9 पार्टों में 9 बहावगों में 123456789 ठीक है तो कितना भी हो मालीजिए यह 10 फीट है तो 10 फीट का डिवाइड करके आप ऐसा कर सकते हैं तो आपको क्या होगा कि यह जनकारी मिलेगा कि हमारा प्लॉट एरिया है जैसे हम जो बनाएंगे बता रहे हैं उसके अनुसार आपको करना है इस एरिया को तो अगर मालीजी आपको यह समझ में नहीं आना था आप दायारेक्ट इस एरिया को तीन पार्टों में दिवाइड कर सकते हैं इसपल में पीज़ें आपने उसके बाद आपको क्या करना है पहला नुबर नूबर दुसरा अपर घूरेथ करना साउथ इस्ट और वेश्ट अब आपको कहां पिए सेप्टी टेंक बनाना उचित होता है एकॉर्डिंटू बाश्टू तीन डायरेक्शन होता है पाला नमबर कभी भी कॉर्णर में यह देखिए इसान कॉर्ण है अगर माना जाता है कि बाश्टू जो पूरूस होते हैं इनक कॉर्णर पर बनाते हैं तो आपके क्या होगा लच्मी का लॉसेज होगा धन का हानी होगा इस डायरेक्शन में बनाते हैं स्वास्त में कमी रहेगी ऐसा माना जाता है बाश्टू के अनुसार ठीक है आपको यहां नहीं बनाना है यहां भी नहीं बनाना है यह आपको जानत बॉक्स में में डिस्क्रिशन बॉक्स में लिंक देढ़ा आप देख सकते हैं कौन अगर यह नर्थ एरिया को बाते ही तो यह कूबेर का अश्थान होता है तो आप इधर भी नहीं बना सकते हैं सैप्टी टैंक आपको बनाना कहा है आपको इस कॉर्णर से छोड़के मानने य इस एरिया में सैप्टी टैंक बना सकते हैं इस वाला एरिया में यह सैप्टी टैंक का अश्थान उत्तम माना जाता है ठीक है और यह वाला इधर से कॉर्णर से छोड़के यह वाला पार्ट में आप सैप्टी टैंक बना सकते हैं अब मैं बताया कि सैप्टी टैंक कहां पर बना सकते हैं South और West direction लेकिन आपको corner छोड़ के Con köną नर्थर पे नहीं बनाना है वाल corner के बनाना है दूसरा number आपको कहां पे West and North यानी Nearth West direction में आपको बनाना है टिक है तो यह भी आपना कब्वी भी corner पे नहीं बनाना है आप अध्यान देने इस direction पे यहां से यह ओके तो दो point एक और point आता है आप देखते हैं लेकिन आप इसको ignore किजिएगा नर्थ और नर्थ और south direction में यहां पे लेकिन इसको आपको बनाना नहीं है बहुत अगर इधर नहीं बना पाएं तभी बनाईएगा आप इस condition में क्योंकि यह अगनी कुण होता है इधर kitchen प्रवाइट किया जाता है यह इधर नहीं बनाते हैं ओके तो आप इसको avoid करेजिएगा आपको यहां नहीं बनाना है ओके फ्रेंड तो देखते हैं कि अगर यह हमने support डैट यह तीन मैंने पार्ट आपको बता दिया है मैं बोला कि 9 पार्ट मत किजिए आप 3 पार्ट कर लीजी तीन पार्ट करने पर थोड़ा easy होता है आपको समझने में भी असान होगा कि किस direction बताएं यह नर्थ साउथ इस्ट और वेश्ट डैरेक्शन ओके तो मैंने अभी अभी बता है कॉर्णर से छोड़के आपको इस direction में बनाना है safety tank यहां बना दिये safety tank और यहां पर भी कॉर्णर छोड़के इधर बनाना है safety tank यह दो ही दिये यह भूल जाईए इस direction में बनाएगा अब आपको भी इसमें भी choice करना है which is better कौन बेटर है तो आप इसको देखिए कि आपका main gate कि इधर है main gate क्यों कि आपको main gate इसलिए कि gate main gate को देखिए इसमें main gate किधर provide किया है किधर construct किया main gate ऐसा इसलिए कि माली जाएगे आपका यह plot है आप देखिए इस point पर देखिए आपका माली जाए पॉइंट है ठीक है plot है अब यह रोड है ठीक है अगर इनके safety tank यह क्या होता है पूरी तरफ पूरी तरफ फील हो जाए यानि कि भर जाए तो क्या करेंगी इसको clean भी आपको करना है तो clean करेंगे तो roads के नदिक रहेगा multiple के जो गाड़ी आएंगे तो vacuum से पूरे clean कर देंगे तो आपको easy कैसे होगा इनका pipe यहां तक जाना चाहिए यह भी देखिए आपको अगर माले यहां बना देंगे तो यह clean करने में problem होगा तो आपको यह देखना है कि आपके पास road approach कैसे हम इसको clean करना है कि सिर्फ safety tank बनाना आपका उदेश नहीं है इसको clean करना भी आपका उदेश है तो आप उस area को यह दोनों में select किजिए किस पर road पर main gap देखते हुए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लागा हो तो like किजिए फ्रेंड के साथ share किजिए मिलते है next video